रिकॉर्ड करना है। ओके अब हमारे पास कुछ डिक्शनरीज ऐसी होती हैं, उसमें कुछ वर्ड्स की शॉर्ट से एक डेफिनेशन होती है, लेकिन हर वर्ड का डेफिनेशन डिक्शनरीज में अवेलेबल नहीं भी होता तो आपने ये करना है कि इंटरनेट में से इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन ले लेनी है, उसको अपने पास लिख लेना है, ताकि आपके पास एक छोटी सी डेफिनेशन भी हो। अब इसका डेफिनेशन क्या है? Of a disease prevalent over whole country और द वर्ल्ड. ठीक है, ये इसका हमारे पास क्या आ गया? डेफिनेशन आ गया, यानी कि एक ऐसी, ये एक डिज़ीज़, यानी कि किस, कोई भी ऐसी डिज़ीज़ हो गई, डिज़ीज़ के मुतालिक है ये वर्ड, ठीक है। कोई भी ऐसी डिज़ीज़ जो कि पूरी कंट्री, होल कंट्री या होल वर्ल्ड में स्प्रेड हो गई हो, उसको हम कहते हैं पेंडेमिक। आफ्टर दैट आपने ये करना है कि उस वर्ड का ओरिजिन ओरिजिन देखना है कि ये वर्ड कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है, ये वर्ड कौन से वर्ड से, कौन सी लैंग्वेज से आया है। तो ये वर्ड हमारे पास एक्चुअली है पेंडेमोस, पेंडेमोस और ये ग्रीक वर्ड है। ओके, पेंडेमोस ये ग्रीक वर्ड है और इस वर्ड को तोड़कर वहाँ पे एक्सप्लेन भी किया होगा कि pan demos, pan means all, demos means people, और इसमें जो आई सी है ये एक इंग्लिश वर्ड है, ठीक है। इसको हमने पूरा एक वर्ड बना दिया है पेंडेमिक, ऑल पीपल। और ये कब ओरिजिनेट हुआ था? Mid of seventeenth century, mid of seventieth century, seventeenth century, ठीक है। उसके बाद आपने ये करना है कि इस वर्ड का at least one to two synonyms भी अपने पास नोट कर लें, तो ये भी ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि उस वर्ड के साथ साथ आपने एक दो वर्ड और भी सीख लेने हैं। वाइड स्प्रेड हो गया, ग्लोबल हो गया, सिनोनिम्स यानी कि सिमिलर वर्ड्स, ठीक है। उसके बाद आपने ये करना है कि इस वर्ड का एक या दो सेंटेंस बना दें, जो भी आपको इजी सेंटेंस लगता है। जैसे यहाँ पर है the results may have been changed by an influenza pandemic, उस वर्ड को आपने उस सेंटेंस में यूज़ करना है, ठीक है। इसके बाद आपने ये करना है कि रेफरेंस, रेफरेंस लिखना है, यानी कि आपने ये वर्ड कहाँ से लिखा है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने किसी बुक से देखा है, किसी आर्टिकल या किसी न्यूज़पेपर से, तो आपने उस बुक या आर्टिकल या न्यूज़पेपर का नेम लिखना है, ठीक है। और जिस पेज पर वो ये वर्ड था आपने उस पेज का नंबर भी लिखना है, ओके। उसके बाद एट द एंड आपने ये करना है कि उसका डेरिवेटिव देखना है। अब पेंडेमिक का कोई डेरिवेटिव नहीं था, ठीक है। यहाँ पर एक और वर्ड आपके पास है इस पैराग्राफ में, मैसिव, तो मैंने इसका डेरिवेटिव यहाँ पर डाला है। डेरिवेटिव का मतलब है कि other forms of that word, यानी कि उस वर्ड से दूसरे किस तरह के वर्ड्स बनते हैं, ठीक है। अब ये है मैसिव, मैसिव, तो इसका डेरिवेटिव है मैसिवली, मैसिवली। सेकंड इसका डेरिवेटिव है मैसिवनेस, मैसिवनेस। तो आपने इसके डेरिवेटिव्स भी लिखने हैं, ओके। ये सारे जो प्रोसेस है ये सारा प्रोसेस ये आपके रिकॉर्ड में आता है। रिकॉर्ड किया, अब आपने इसको मेमोराइज़ करना है। मेमोराइज़ कैसे करेंगे? आप वर्ड को पढ़ेंगे, उसका पार्ट ऑफ स्पीच आपने मेमोराइज़ करना है, प्रोनाउंस कैसे करना है, डेफिनेशन करना है, सिनोनिम्स भी देख लें, सेंटेंस भी आपने देखना है कि इसको वर्ड को किस तरह से यूज़ किया, ओरिजिनेट कहाँ से हुआ, इसके डेरिवेटिव्स भी आपने मस्ट देखने हैं। ठीक है, आपने इसको मेमोराइज़ किया। अब हम आते हैं रिव्यू पे। रिव्यू इस तरह से है कि ये हमारे पास एक असेसमेंट होती है, एक छोटी सी असेसमेंट, एक छोटा सा टेस्ट आपने करना है ख़ुद का कि आपको, कि आपने कितने वर्ड्स आपको मेमोराइज़ हो चुके हैं। अब चूँकि आप रिकॉर्ड रीड भी कर लिया, रिकॉर्ड भी सारा कर लिया, रिकॉर्ड में आपने मेमोराइज़ भी कर लिया है, अब आपने रिव्यू करना है। रिव्यू में आपने असेसमेंट करनी है, अपना एक टेस्ट करना है। टेस्ट इस तरह से करना है कि आपने इस वर्ड के जो भी आपने सब रिकॉर्ड जो किया, ठीक है ना, उसको हाइड कर लेना है किसी पेज से, किसी बुक से, इस तरह से इसको हाइड करके एक वर्ड आपने इसको पढ़ना है, पेंडेमिक। फिर आपने याद करना है कि आप इसी कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच था, इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके डेरिवेटिव्स क्या हैं और ये ओरिजिनेट कहाँ से हुआ था। ठीक है, इस तरह से आप इसको रिव्यू कर सकते हैं, या चाहे तो घर में किसी को और को बोल दें या फ्रेंड्स में से फेलोज़, क्लास फेलोज़ में किसी और को बोल दें, वो आपसे एक एक वर्ड आपको बोलें और फिर आपने उसके बाद उसको आंसर करना है, उसका definition, part of speech, synonyms और डेरिवेटिव्स वगैरह। इस तरह से आपकी असेसमेंट होती रहेगी। तो ये टेक्निक है, ये एक मेथड है जिसके ज़रिए आप अपने वोकैबुलरी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। आप फर्दर वर्ड्स भी फाइंड आउट कर सकते हैं इसी टेक्निक के थ्रू। फिर इसके बाद आप ऐसे भी कर सकते हैं कि आप इन वर्ड्स को अपने डेली यूज़ में भी इनको लेकर आएँ, फैमिली के साथ पेंडेमिक, अबाउट पेंडेमिक आप इसको डिस्कस करें, फ्रेंड्स के साथ इस वर्ड को आप डिस्कस करें कि पेंडेमिक ये होता है। फिर इससे रिलेटेड जो भी डिजीज़ेस हैं, जैसे अब कोविड है, ठीक है, कोविड के बारे में आप डिस्कशन कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ। हिस्ट्री में कौन कौन से ऐसे पेंडेमिक्स आए हैं उनको भी आप चाहें तो डिस्कस कर सकते हैं। हमारे पास अक्सर ऐसे वर्ड्स आते हैं स्टूडेंट्स, हमारे सामने हमारी कोर्स बुक्स में, न्यूज़ पेपर्स में या किसी भी आर्टिकल में ऐसे वर्ड्स आते हैं जो कि हम प्रोनाउंस कर सकते हैं, जो कि हमने पहले कभी पढ़े होते हैं लेकिन हमें उनका मीनिंग नहीं पता होता, या हमें समटाइम्स ये हो जाता है कि हमें उसकी स्पेलिंग भूल जाती है। ये इस वजह से होता है क्योंकि हम उनको अपने डेली यूज़ में नहीं लेकर आते, हम उनको डेली मतलब कि उन वर्ड्स को हम प्रोनाउंस नहीं करते हैं, उनको हम पढ़ते नहीं हैं। तो आपने ये करना है कि रीड के बाद रिकॉर्ड और रिव्यू, इसमें आपने अब इन वर्ड्स को, और इसके अलावा students try to spend at least one hour for reading, okay, daily daily आपने और अप्रॉक्सीमेटली आपने वन आवर आपने स्पेंड करना है रीडिंग पे। अगर आप वन आवर नहीं स्पेंड कर सकते हैं तो फोर्टी फाइव मिनट्स या थर्टी मिनट्स भी बेस्ट है। एटलीस्ट आपने अगर टेन वर्ड्स भी कर लें तो वो भी बेस्ट है, लेकिन आप खुद पे प्रेशराइज ना करें। अगर आप फाइव वर्ड्स भी एक दिन में सीख लें, उसके डेरिवेटिव सीख लें, उसका डेफिनेशन सीख लें, उसका पार्ट ऑफ स्पीच सीख लें और उसके सिनोनिम्स आप सीख लें तो ये ज़्यादा बेस्ट है। आपकी वोकेबलरी इससे इंक्रीज़ होती जाएगी। फिर उन वर्ड्स को आप अपने फ्रेंड्स, फेलोज़ या फैमिली के मेम्बर में किसी के साथ उन वर्ड्स को रिपीट करें, उनको डिस्कस करें, उनके बारे में एक दूसरे से डिस्कशन करें, तो इससे आपकी वोकेबलरी इंक्रीज़ होगी। ओके स्टूडेंट्स, आई होप कि अपनी वोकेबलरी इंक्रीज़ करने के लिए, स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप इस मेथड को फॉलो करेंगे। Thank you. This is all for today. Take care.